नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel railway ki pathshala पे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि रेलवे में कोई भी भर्ती आती है, चाहे रिसेंटली जो एएलपी की भर्ती निकली हुई है वो, चाहे हम किसी भी भर्ती की बात करें तो उसमें हमको kis RRB se फॉर्म यहाँ पर डालना चाहिए। बहुत सारे कैंडिडेट हैं जो यहाँ पर लगातार असमंजस में रहते हैं कि सर हम फॉर्म कहाँ से डालें, क्योंकि कट ऑफ पिछले बार इस जोन से गई थी तो क्या उस जोन से फॉर्म डालें या फिर जिस जोन में भर्तियाँ ज़्यादा हैं उस जोन से हम फॉर्म डालें। तो चलिए आज की इस वीडियो में मैं आपको सब कुछ क्लियर करूंगा और फॉर्म भरने से पहले अगर ये बात जान जाओगे जो आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं तो दोस्तों आप पछताओगे नहीं। अदरवाइज बहुत सारे कैंडिडेट ये गलती कर देते हैं और फिर बाद में यहाँ पर जीवन भर पछताते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। दोस्तों जब हमारी जॉब नहीं लगती है ना, तब इनिशियली क्या होता है कि हम सब ये सोचते हैं कि भाई हमारी जॉब लग जाए, भले ही हम पाकिस्तान में ड्यूटी कर लें या सऊदी अरब में कहीं भी ड्यूटी कर लेंगे। लेकिन दोस्तों इसकी जो रियलिटी है बिल्कुल ही अलग है। जब आपकी जॉब लग जाती है तब आप क्या सोचते हो कि भाई मैं घर के पास रहूं, और ये मैं खुद फील करता हूं। देखिए मैं खुद एक रे-, रेलवे एम्प्लॉय हूं तो खुद मेरे को इन चीज़ों का फील आता है कि जॉब जो होती है वो घर के पास ही ठीक होती है। देखिए मैं आपको कुछ मेरे दोस्तों का एग्जाम्पल बताता हूँ, ठीक है, और उसके बेसिस पर जो आप है खुद फैसले ले सकते हैं। जैसे मेरे कई दोस्त हैं जो ऑलरेडी जॉब में हैं। एक मेरा दोस्त है जो पॉइंट्समैन है एस डब्ल्यू आर में, साउथ वेस्टर्न रेलवे के अंदर, और आप देखेंगे तो उसको, आ, आ, 45 से 50 घंटे एक तरफा लगते हैं घर से आने और जाने में। एक मेरा दोस्त है जो वेस्टर्न रेलवे में है, ठीक है। एक मेरा दोस्त है वो सेंट्रल रेलवे में है, जिससे दोस्तों सेंट्रल रेलवे वाले को भी तकरीबन 20 से 25 घंटे यहाँ पर लग जाते हैं उसके घर आने में। अब मान लीजिए कोई भी इमरजेंसी काम भी हो गया तो उससे 15 से 20 घंटे मिनिमम लग जाएंगे। और जो एस डब्ल्यू आर है, बेंगलोर वाला है, हुबली वाला है, उसे दोस्तों यहाँ पर 40 से 45 घंटे मिनिमम यहाँ पर लग जाते हैं। या फिर फ्लाइट लेके उसको आना पड़ेगा, और फ्लाइट में भी आपको पता है कि बहुत ज़्यादा खर्चा यहाँ पर हो जाता है। आपकी, अ, एक जाने और आने में लगभग आधी सैलरी तो वैसे ख़त्म हो जाएगी। तो दोस्तों मेरा जो ओपिनियन है किसी भी भर्ती को लेकर वो ये है कि आपका जो नियर बाई जोन है उससे ही फॉर्म भरें। देखिए मैं हमेशा रिकमेंड करता हूँ मेरे जो भी एस्पायरेंट हैं जो मेरे जुड़े हुए हैं उनको, मैंने देखो जो भी फॉर्म भरे हैं, हालांकि मैंने टेक्नीशियन दो हज़ार दो अठारह में आया था, उसका फॉर्म मैंने मुंबई से डाला और उसके बाद मुझे फील हुआ कि जो फॉर्म है वो यहाँ पर अपने जोन से ही डालने चाहिए। उसके बाद मैंने, अ, ग्रुप डी 2018 का फॉर्म मैंने आपके अजमेर से डाला, ठीक है, उसमें मैंने 2 साल, अ, जॉब करी। उसके बाद मैंने ग्रुप डी 2019 का जो फॉर्म है वो अजमेर से डाला, दोनों, अ, दोनों में क्वालिफाई हुआ, 18 वाली में पास हुआ, 19 वाले में पास हुआ और 19 वाले में आपके सामने पॉइंट्समैन बना। तो मेरा तो ओपिनियन यही है दोस्तों कि आप जो है पहले आपके दिमाग में यही बिठा लीजिए कि आपको या तो आपका खुद का जोन या फिर आपका जो भी नियर बाई है यानी कि आसपास का जोन है उसी से ही फॉर्म भरें। अब देखिए दूसरी दिक्कत क्या हो सकती है, जैसे मान लीजिए बहुत सारे कैंडिडेट हैं वो ये क्या सोचते हैं कि जैसे हम अजमेर से हैं और अजमेर एक ऐसा जोन है जहां पर जो कट ऑफ है बहुत ज़्यादा जाती है, ठीक है। नॉर्मली बाकी जो जोन होते हैं या तो सबसे ज़्यादा अजमेर ही जाती है या फिर अजमेर दोस्तों टॉप में ही रहता है। अब बहुत सारे कैंडिडेट क्या सोचते हैं कि वो डब्ल्यू आर में जाने की सोचते हैं, क्योंकि डब्ल्यू आर में रेस्पेक्टिवली जो कट ऑफ होती है वो यहाँ पर कम होती है। अब मैं आपको बताता हूँ कि ये आप फॉर्म तो भर दोगे, कम नंबर कट ऑफ थोड़ा सा कम जाएगा, जरूर नहीं है कि देखो जाएगा नहीं जाएगा, क्योंकि आप कह नहीं सकते, प्रिडिक्ट नहीं कर सकते किस जोन से कट ऑफ कम जाएगी। जैसे आपने देखा होगा कि 2018 वाली जो भर्ती थी उसमें आपने देखा कि गुवाहाटी से ग्रुप डी की जो कट ऑफ थी बहुत कम गई थी, लेकिन हुआ क्या 2019 में गुवाहाटी से बहुत ज़्यादा चली गई। 2019 में आपने देखा होगा तो मुंबई से एवरेज कम गई थी और बेंगलोर से थोड़ी कम गई थी और डब्ल्यू आर से कम गई थी। तो हम ये नहीं कह सकते कि भाई किस जोन से कट ऑफ कम जाएगी, क्योंकि कट ऑफ जो होती है दोस्तों वो कई फैक्टर के ऊपर डिपेंड करती है, जिनमें से कुछ ऐसे हैं कि पहला आपके जो कैंडिडेट हैं, कितने कैंडिडेट ने आपके फॉर्म भरा है, दूसरा वहां पर वैकेंसी कितनी है, तीसरा यहाँ पर पेपर का लेवल कैसा है, कई चीज़ें यहाँ पर डिपेंड करती है। अब मैं आपको एक कॉमन सी गलती बताता हूँ जो स्टूडेंट यहाँ पर करते हैं। सपोज कीजिए आप एन डब्ल्यू आर में, एन डब्ल्यू आर के हो, मतलब राजस्थान के आ, हो और राजस्थान से हो और आपने, आप सोचते हो कि आप जो है यहाँ पर जो है आपने अजमेर की जगह अहमदाबाद से फॉर्म भर दिया। जब आप ये फैसला लेते हो कि हम डब्ल्यू आर से फॉर्म भरते थे, यानी कि अहमदाबाद जोन से फॉर्म भर देते हैं, तो देखिए पहली बात तो मैं आपको अहमदाबाद के बारे में थोड़ी सी बात बताऊँ। देखिए जो डब्ल्यू आर है यानी कि जो आपका गुजरात है उसमें जो लोकल लोग होते हैं वो जॉब नहीं करते हैं, बहुत कम कैंडिडेट होते हैं जो यहाँ पर जॉब करते हैं गुजरात के अंदर, गवर्नमेंट जॉब के अंदर, है ना। ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। अब ये चीज़ पता होने से क्या फ़र्क पड़ेगा, देखिए जब आप डब्ल्यू आर में जाते हो तो आप दोस्तों दूसरे जोन में जाते हो, और अगर आप एन डब्ल्यू आर में आना चाहते हो बाद में तो पहले तो पाँच साल की सर्विस आपकी कंप्लीट होनी चाहिए, तब जाके आप ऑन रिक्वेस्ट रेलवे में लगा सकते हो। इसके अलावा आपसे पहले जो भी कैंडिडेट यहाँ पर हैं डब्ल्यू आर में, वो ये मान के चलिए कि मैक्सिमम दूसरी जगह के ही हैं, यानी कि डब्ल्यू आर का लोकल जो कैंडिडेट है वो बहुत कम मिलेगा। इसलिए आप ये मान के चलिए कि आप आठ से दस साल आप डब्ल्यू आर में रहोगे रहोगे, और अगर आप म्यूचुअल ढूंढ पाते हो जो गलती से आपको मिल जाए तो आपका ट्रांसफर संभव है, अदरवाइज दोस्तों आप भूल जाइए कि आपका ट्रांसफर हो ही जाएगा। इंटर डिवीजन में ही दोस्तों बहुत टाइम लग जाता है, आप ये सोचिए इंटर डिवीजन में ही इतना टाइम लग जाता है तो इंटर रेलवे का तो क्या ही कहना। इसलिए अगर आप दूसरे जोन से फॉर्म भरते हो तो पहले आप मन में ये सोचिए पाँच साल तो आपका ट्रांसफर होगा ही नहीं होगा, ठीक है, पाँच साल तो होगा ही नहीं, क्योंकि पाँच साल की तो सर्विस जरूरी है। इसके अलावा आप फॉर्म भरोगे, आपकी लिस्ट बनेगी, पहले से ओल्ड लोग यहाँ पर जुड़े हुए आपके ऑलरेडी जॉब कर रहे हैं वो, तो आप ये मान के चले कि भाई आठ से दस साल जो है आप यहाँ पर जॉब करोगे, और अगर आप ट्रांसफर लेके आ गए तो आपकी पूरी सीनियरिटी खत्म हो जाएगी। तो आपको मैं पहले ही यहाँ पर सहूलियत देना चाहूँगा कि आप जोन जब भी चुने तो उस हिसाब से चुने कि वो आपके घर के नज़दीक हो, ताकि अगर आप जोन चेंज नहीं कर पाओ तो भी दोस्तों आपको कोई दिक्कत नहीं हो। अब यहाँ पर देखिए वैकेंसी सब जोन की अलग अलग है। यहाँ पर आप देखेंगे तो बेंगलोर जो है उसमें एक अच्छी खासी वैकेंसी है एएलपी की। अब देखिए तो सभी वैकेंसी जो है उनकी अलग अलग हो सकती है। और यहाँ पर आप देखेंगे तो बिलासपुर एस सी में सबसे ज़्यादा वैकेंसी है ग्यारह सौ बानवे। सीधी सी बात है कि फॉर्म भी सबसे ज़्यादा यहाँ से जाएंगे, लेकिन आप इस चीज़ का ध्यान रखें, आप फॉर्म कहीं से भरें, मेरा कहने का मतलब यही है कि आप जो है अपने नियर बाई जोन से फॉर्म भरें, और इस चीज़ का ध्यान रखें कि आप ट्रांसफ़र की भूल जाएं अगर आप दूसरे जोन से फॉर्म भरते हैं तो इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें दोस्तों, ठीक है।
बाकी आप जो है अपनी इच्छा से कोई सा भी यहाँ पर फॉर्म भर सकते हैं, कोई आपको गारंटी नहीं दे सकता कि इस जोन से आपका जो है कट ऑफ कम जाएगा। अगर सीटें कम है, जरूर नहीं दोस्तों यहाँ से कट ऑफ कम जाएगी। जैसे आप देखेंगे जैसे आप देखेंगे तो कई जोन है जहाँ पर वैकेंसी आपके बहुत कम है, जैसे कि मुंबई का एस सी आर है, यहाँ पे आप देखेंगे तो ओनली ट्वेंटी सिक्स आपकी भर्ती है। इसी प्रकार से आप देखेंगे और हम जोन देख लेते हैं जहाँ पर आपकी वैकेंसी थोड़ी कम है, तो आपका प्रयागराज है एन आर का, इसमें आपकी फोर्टी फाइव वैकेंसी है। बिहार में आप देखेंगे पटना, तो यहाँ पर ओनली थर्टी एट आपके टोटल सीटें हैं। अब यहाँ पर देखिए अड़तीस टोटल सीट है, तो आप मान के चलिए अगर यहाँ पे अड़तीस हज़ार फॉर्म तो कम से कम आएंगे आएंगे मान के चलिए। तो सोचिए कि एक हज़ार कंपटीशन हो गया, एक हज़ार में से एक कैंडिडेट का सिलेक्शन यहाँ पर होने वाला है। तो आप ये मत मानिए कि भाई जहाँ पे सीटें कम है वहाँ पर कंपटीशन कम है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये तो सब चीज़ें बाद में यहाँ पर डिसाइड होंगी, ठीक है। तो आप जो है सोच समझ के और सही अपना निर्णय लीजिए। अगर आप दूसरे जोन से फॉर्म भरें तो आप दोस्तों थोड़ा सोच के ही भरें। बाकी मैं आपको ऐसे जोन कुछ बता सकता हूँ जहाँ पे कट ऑफ कम जाने की संभावनाएं हैं, ठीक है। संभावना बता रहा हूँ मैं, ये नहीं करे कम जाएगी जाएगी। जैसे डब्ल्यू आर है, डब्ल्यू आर से भर सकते हो, ठीक है। आप जो है दोस्तों इसके अलावा डब्ल्यू सी आर से भर सक डब्ल्यू सी आर नहीं दोस्तों, डब्ल्यू आर के बाद एस डब्ल्यू आर से भर सकते हो। एस डब्ल्यू आर से कंपेरेटिवली थोड़ी सी कम कट कट ऑफ आपकी जाएगी। और सेंटर रेलवे, ये तीन चार जोन ऐसे हैं जहां से दोस्तों कट ऑफ रेस्पेक्टिवली थोड़ी सी कम यहाँ पर हर बार देखने को मिलती है। बाकी नॉर्थ के जो सारे के सारे जोन हैं उनके अंदर दोस्तों कट ऑफ आपको यहाँ पर ज़्यादा देखने को मिलती है, ठीक है। और जम्मू कश्मीर, जम्मू श्रीनगर है, यहाँ से भी कट ऑफ थोड़ी सी यहाँ पर कम आपको देखने को मिलती है। तो इनमें से आप कोई सा जोन सेलेक्ट कर सकते हैं। बाकी मेरा कहने का यही है कि आप नियर बाई जोन सेलेक्ट करें। बाकी दोस्तों आपको किसी प्रकार का और भी डाउट है रेलवे भर्ती को लेकर आप कमेंट कीजिए, इस वीडियो को शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।